नमस्कार दोस्तों इंडिया की सोच चैनल पे स्वागत है मैं मुदाबार नगर पालिका में मौजूद है और चुनावी घमासान जो है चोरों से चल रहा है लोगों के मन में बहुत सारे सवाल चल रहे हैं कि यहां पर मैंने अभी दो वार्ड में सर्वे किया है जिसे सर्वे है वो तो चुनाव लड़ेंगे ही लेकिन और भी जो है प्रत्यासी सामने आ रहे हैं तो यहां पर नगरपालिका में मdr udah मांगी जाती है और विकास के मुद्य को लेकर भी लेकिन सबसे ज़्यादा अगर हम बात करें तो धर्म के नाम पर यहां वोट मांगी जाती है और हमारे साथ आज मौझूद है नदीम जी है और उनसे बात करने वाले हैं कि चुनाओ आखिर लड़ने की मन में सोची है इससे पहले चुनाओ लड़ भी चुके हैं जो असफल रहे हैं और इस बार भी प्रयास है तो कोशिस करने वालों की हार नहीं होती है सबसे पहले तो स्वागत है हमारे चनल में आपका जी बहुत बहुत सुख्रिया चुनाओ नगरपालिका का आप लड़ रहें इससे पहले भी दो बार आप चुनाओ लड़ चुके हैं तो असफल रहे हैं लेकिन आप कोशिस जारी रखे हैं तो अपकी बार चुनाओ लड़ रहे हैं तो आपकी बार आपको क्या लग रहा है देखे ये चुनाओ जो नगर पालका का है सीमा विस्तार के बाद ये एक अपना अलग तरीके से चुनाओ हो रहा है और इसमें हमारे ग्रामिल की जो मदाताज की संख्या जो बढ़ी है क्योंकि हम इससे पहले भी दो चुनाओ लड़ चुके हैं और पूरी विधान सभा का ज उनकी मदद हो पाती है वो हम लोग करते हैं जनता सर्व समाज की जनता हिंदू मुसल्मान दलेत सारे समाज के लोग हमारे साथ में रहते हैं उनकी द्वाय उनका आसिरवाद रहता है चुनाओ में जीतहार लगी रहती है जिन दिन इस्वर की मर्जी होगी जिन चुनाओ इ अभी विधान सभा का चुनाव हुआ हमारे पूर विधायक नरेन सिंग वर्मा जी उनको हम लोगों ने तन मन से चुनाव रड़ाया और किनी कारणों से वो चुनाव लूज कर गए च्छै बार वह यहां के विधायक रहे हैं जंता के प्री रहे हैं और हमेशा जंता के लोगों को जिस तरीके से होता है वो मदद करते हैं और मुझे आसा ही नहीं वल की पुरी उम्मीद है नगरपाल का परशन महुंदाबाद की जंता नौजवान गुद्धुञार्ज जिवी हर समाच के लोग परिवर्तन चाहते हैं और इस बार जंता महुंदाबाद में लिए काम करेंगे महुदाबाद में चौमुकी विकास होगा हिंदू-मुस्लिम भाई-चारा मजबूत होगा मगर मुझे ऐसा कुछ नहीं लगा अचा यह जो हिंदू-मुस्लिम आली बात करते हैं कि आपको लगता है कि जैसे कि योगी सरकार है सबका साथ सबका विकास लेक कर की जाती हैं वो न की जाती हैं क्योंकि हमारे देश की सरकार हमारे परदेश की सरकार हमारे प्रदान मंत्री जी हमारे मुख मंत्री जी सबका साथ सबका विकास सबके विस्वास की जो बात करते हैं वो तो सही है मगर जो अस्थानी नेता हैं वो सबका साथ सबका विकास स अगर उनके मन में कहीं न कहीं से चोर है वो केवल एक समुदाय की बात करते हैं और उसका केवल औकेवल एक रीजन है क्योंकि वो जानते हैं कि केवल हमको एक समुदाय का ओड मिलेगा एक समुदाय का ओड नहीं मिलेगा मेरा मानना है कि एद हम जनता के दिलों को जीतने का का करेंगे उनके विश्वास को जीतने का काम करेंगे निचित तोर पर सर्व समाज की जनता अपना आशिरवाद देने का काम करेंगी और अपना ओडर सपोर्ट देकर नगर पालका में अपना सेवक चुनकर भेजने का काम करेंगी अगर आपको जनता यहां का जिसे कि आप आज के जमाने में सिच्छा बेवस्था बहुत ज़्यादा जरूरी है तो अगर आपको यहां के जन्ता का असिरवात प्यार मिलता है अगर आप जीत जाते हैं तो क्या कुछ नया करेंगे और किस तरीके से बदलाओ चाहेंगे नगर पालिकम हमदाबाद का मैं ज्यादा कुछ न कहकर इसमें इतना कहना चाहता हूं कि तारीक हमेशा महापुरसों ने लिखी है और जो तारीक लिखी जाती है वो उससे इतिहास बनता है महुदाबाद की जन्ता ने यदि अपना आसिरवात धिया विकास की गंगा भी बही जाएगी सब का सम्मान किया हिंदू मुसलिम आपसी सवहार्त प्यार मुहबबत भाई चारा गंगा जमनी की जो हमारी तहजीब हमारा देश हमारा हिंदोस्तान सदियों सदियों से हमारा महुदाबाद रहा है वो रहेगा और महुदाबाद में विकास नहीं होगा बलकि एक विकास की मिसाल दी सभी नेता करते हैं लेकिन जीतने के बाद सभी मुकर जाते हैं तो कितने परसेंट जनता को मतलब महसुस कराएंगे कि हां जो है कितने परसेंट हम बादे अपने पूरे करेंगे हम जन्ता के स्टुक्दुग में पूरे पांन साल स्थमर पीत रहते हैं हम हारे हैं हारने के बाद जन्ता के पूरे पांन साल स्चुदुग के साथी नदीम हमद रहते हैं और इसी लिए मेहुदाबाद की जन्ता ने मुझे एक उपाधी से नावा जा है हंडेट डायल हंडेट डायल माने अखलेश जादो जी इस परदेश में उनकी सरकार थी तो लाये थे जैसे सव नंबर को फून किया गया ततकाल वो हाजिर होती है उसी तरीके से हमारे महुदाबाद की स्थरु समाज की जनता समानी जनता जहां पर भी हमको याद करती है मैं ह हमारे पूर विदहार जनप्री नरेल सिंग अदर्स नगरपाल्का का दरजा दिलाया था नगर पालका का दर्जा आदर्स होने के बाद जो हमारे महुदाबाद में सफाई का जो बेवस्था है जो नालेओं की बेवस्था है जो गंदगी है और महुदाबाद में चारो तरफ गंदगी और भरष्टाचार नगर पालका में चरम सीमा पे ब्याबत है और जिस जहां प पर सफाई की बात की जाए मैं तो नगर पाल का करतियासी हूं और दोचुनाऊ हरा हूँ आप मेरी गली की नाली को देख लिए मेरे समयर के नाले को आप देख ले हम एक हफता के सफाई करमशार्यों से जब मैं खुसामत करता हूं तब करता हूं तब जाके मेरी नाली साब hoti कि आपका है जो आपका है जो हिंदू-मुस्री में एकता का पर्तीक है जो मेहुदाबाद में सबका साथ सबका विकास की रह पर मेहुदाबाद के लोगों को जोड़ने काम करें नगरपालका में जब कोई भी अपना काम लेके जाए तो उसके साथ भयद्र भाउ ना किया जाए सवतेलब्र हार ना किया जाए मैं बल्कि नगरपालका की संब्मानी जनका के साथ प्यार महहबब्र से पेस आकां किया जाए